मेरा इस वाता है कि आपने इस मोवी पिज़े लिए एक सिस्टम प्लेक्टर का रोल कर रहा है और सिस्टम का दूसरा साइड रिप्रेजन करती है दिव्याजी जो इस मेरा इस वाइफ इन फिल्म मगर इनका एक अलग ही टेक है उसमें जो सिस्टम से कनेक्टर है मगर एक अलग पहलू है वो यह बताएंगे सिस्टम में जैसे हाँ क्योंकि राजा के बाद राणी की बाद राजा को सुननी बढ़ती है तो पहले राजा बोल देता है भाद में मौका मिले हाना है नहीं जैसे इन्होंने ऐसे कहानियें से वीव की गई हैं तो system है, system की priority नहीं है, यह चीज, वो जब लड़की आती है system के पास, तो नजर अंदाज कर दिया जाता है, हाँ, देख लेंगे, और अपने रोज के कामों में लगे रहते हैं, तो वो priority नहीं है, जब तक उनकी personal जिंदगी में कुछ ऐसा हाथा नहीं होता, तो वो sensitize खुद नहीं होते, so system भी आपको कभी-कभी मजबूर कर देता है, एक रास्ता चुनने के लिए, तो अगर आप उसमें लगे रहते हैं, संकर्ष करते रहते हैं, जो यह लड़की करती है, और इसकी victory भी होती है, लेकिन कहीं न कही अगर आपको रास्ता नहीं दिखा रहा तो आप बहग जाते हैं, लुकिली फिर रानी के बाद जाती है, और रानी कोशिश करके संभाल लेती है situation, आगे दिविया, अगे दिविया, उससे पहले मैं जिस कॉंटेक्स एक वोगता लेता हूं, कि यह एक बहुत ही, यह कॉस ब इस तो मूवी है, मगर बहुत ही एंटर्टेनिंग तरह से हम लोगों ने कहा है कहानी को, और यह कहानी है जो एक फोक स्टोरी बहुत सारे लोगों ने, आप लोगों ने सुना होगा, कि एक खजन चड़िया की कहानी है, जिसे फिल्म में सुनीदी चोहान ने गाया है, और फोक स्टोरी फिर से सब में आ रही है कि एक चड़िया जो है बहुत उसका दाना गिर जाता है खुटे में और फिर बढ़ी के पास जाती है कि बढ़ी बढ़ी खुटा चीरो खुटा खुटा में दाल है, का खाई, का पिहीं का लेके परदेश आए, तो बढ़ी उसको ना अब बढ़ी ना बोलता है तो वो हाट नहीं मानती है जाती है राजा के पास राजा भी बोल देता है ना फिर जाती है राणी के पास की राणी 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 र साप मारो साप फिर आग के पास की लाटी जलाओ फिर समंदर के पास की आग बुजाओ और फिर हाथी के पास की समंदर सोखो अब समंदर सोखने के लिए हाथी बहुत चोटा है मागर हाथी के पास हिम्मत है तो एक सून भी सोख सकता है तो बोलता है चलो तो कहानी वहाँ से टर्न होती है और फिर समंदर बोलता है नहीं मुझे कुछ मत करो मैं आग को बुझा दूँगा आग बोलता है मैं लाटी जला दूँगा आग लाटी बोलता है मैं साप मारूंगा साप रानी डसूँगा रानी राजा तो ऐसे करके वह बड़े खुटा चे उसमें, तो उसको धूंडने के लिए तो जिसतरह से मिठाई वाले, चाये वाले, रिक्षे वाले колчесर्स। क्लेक्टर की वाइफ, जर्नलिस्ट प्ले कर रही है, एक्टिवेस्ट, भमन इराणी प्ले कर रहे है। aceite प्लास, पुलीस, जुडिशियरे में जिस तरह मिलती है, वह यहे कहानी का पsomने उसमें यह राजा प्ले कर रहा है, इस में पुछती है, कि राजा कौन है? बता राजा तो बिक्षेडर है, etcetera कोई को बता देता है, राजा क्लेक्टार रहा, वार सेथ सभी सेथी आपनुसे हैँ जो जरॉनलिस्ट ऒापसे पताएंगी थोम थोड़ा साप आपसे सुनते हैं यह इसने क्या है यह गया थाप यह था यह थे पताइंगी यह थे से लिए लिए भूच्छान आपषिव काषिए वी हम आज कोई कोई आंसर देते आते लेकिन जैसे बच्चे छोटे बच्चे है जो अभी भी सड़कों पे भीख मांगते हैं और कुछ लोगों की सोच जी होती है जैसे कि अभी कोई होधे कि हम पैसे नहीं देंगे, हम युदा देंगे लेकिन जैसे होता ही कि आप उन बच्चों से बोले कि आप यहां पर ना आए आए कुछ खाले तो वो मना कर देते हैं नहीं तो इसके बारे के आपके मोग में कुछ दिखाया गया है